Assalamu alaikum, तो चलिए आज हम बनाते हैं बड़ियासा मज़ेदार सा इंडो चाइनीज चिकिन शेजवान सिजलर घर पर बहुत ही मज़ेदार जट पड़ बन जाता है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी साधारान याने ordinary ingredients से extraordinary sizzler बनाते हैं आज का, चलिए यह है तकरीबन 20-25 कश्मीरी लाल मिर्च, इसे मैंने आधी घंटे पहले गरम पानी के अंदर भीगाने रख दिया था, आदा घंटा हो जाए, मैंने उसकी डांडिया तोड़ दी थी और बीच में से यह जो बिज़े थे वो भी हटा लिये थे, अब इन्हें चान कर आप mixer जा चानेंगे तो वो जो सारे बिज़े है जो बचे कुछे बिज़े वो भी नीचे जमीन पर रहेंगे तो आपको सिर्फ यह जो साबुत मिर्चिया ही मिलेंगी, थोड़ा सा पानी डाल दें और इसे बहुत अच्छा प्लेंट कर दें, तब तक प्लेंट करें जब तक ले लीजिए, इसमें दाल दीजिए आधा कब तेल, चूला फास्ट पर चालू कर दीजिए और तेल अच्छा गरम हो जाए, तो यह जो चिली पेस्ट हमने बना कर रखा है, सारा डाल दीजिए, और चुटकी बर नमग भी दाल दीजिए, चूले को मीडियम आज कर आप तेल चूटने लगा है, बस यहां तक ही हमें पकाना है, तकरीबन आट-नौ मिनिट लगेगी मीडियम आज पर, जब इतना पक जाए, तो चूले को कर दीजिए बंद, और इसमें एक टेबल स्पून विनेगर, यानि के सिर्का दाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए, हलका ठंडा हो जाने दीजिए, जब हलका ठंडा हो जाता है, तो इसे आप एक कांच की शीशी में भर लीजिए, तकरीबन आप इसे एक-दो मैने तक फ्रिज में रखके बिशक खा सकते हैं, जम मन किया, ग्रेवी में डाल दीजिए, नूडल्स के अंदर भी दाल सकते हैं, फ्र या लगता है, चलिए इसे साइट पर रख देते हैं, अब हम चिकन की प्रिपरेशन कर लेते हैं, ग्रेवी की, ये धोई हुई, चर्बी निकाली हुई, स्ट्रिप्स कियो हुई चिकन है, मैंने यहाँ चिकन बोनलेस में थाइ पोशिन लिया है, आप ब्रेस पोशिन ले सक का पेस्ट भी दाल दीजिए, अच्छा, ये जो हमने बना कर रखी है, जो मैंने चटनी बताई थी, वो मैं डाल देती हूँ, देड़ चोटा चाय का चमच, और देड़ चोटा चाय का चमच, लाइट सोया सॉस दाल दीजिए, वैसे मैंने दो चोटी चाय के चमच, अगर आपके पास समय ना हो, तो आप यही से ही शुरू कर सकते हैं, फ्राइग का प्रोसेस, बट मैं आदे गंडे के लिए से ढख कर फ्रिज में मैरिनेट करके रख रहे हैं, चलि ये आदा गंटा हो चुका है, चूला फास्ट आच पर चालू कर दीजिए, तेल वाला और अच्छा तेल गरम हो जाए तो मीडियम आज करके पिसमेल रफाने रेम बोल कर ये जो चिकन की पीसेज है वेल कोट करे हुए डाल दीजिए ऐसे और बहुत सारे एक साथ मत दालेगा आपकी जितनी कडाई हो उतनी ही दालेगा और इसे तकरीबन आगे एक मिनिट तक ऐसे ही पकने दीजिए जब आधा एक मिनिट हो जाए तो इसे पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए मीडियम आज पर तक करीबन 6-7 मिनिट तक पका लेजिए 6-7 मिनिट होंगे तो तब तक अंदर की चिकन तो पक जाएगी स्ट्रिप्स है पतले-पतले और दूसरी बात ये देहेगी के बार से क्रिस्पी भी हो जाएगे तो चलिए हो चुके हैं 6-7 मिनिट मैं इन्हें निकाल कर नितार कर छन्नी के ओपर रख देती हूँ मैं टिश्यू पेपर इस्तमाल नहीं करती हूँ क्योंकि सौगी हो जाते हैं चलिए अब इसी थरीके से आप सारे बैचेस क करने के बाद पहले सबसे पहले मैं बना रही हूँ फ्राइड राइस वैसे मैं वेच फ्राइड राइस बना रही हूँ लेकिन अगर आप चाते हैं नॉन वेच फ्राइड राइस यानि कि चिकिन फ्राइड राइस बनाने के लिए बेस तरीका ये है कि जब आप चावल डा दीजिएगा चलिए अब एक कढ़ाई के अंदर मैंने दो-तीन टेबल स्पून जितना घी डाला है अब यहां पर मैं दो अंडे दाल देती हूं थोड़ा सा नमक डाल दीजिए काली मिर्चों का पौडर दाल दीजिए और इसे थोड़ा सा पकने दीजिए जब पक जाए तो अब वही कढ़ाई के अंदर तेल दाल दीजिए तेल वही इस्तमाल कीजिएगा जो हमने जिसमें चिकिन फ्राइ की थी तेल दाल दे चूला चालू कर दीजिए अच्छा यह मैं वही लाल चटनी इस्तमाल करूंगी यह मैंने कल बना कर रखी थी जो चलिए अब इसके साइड वेस करके काट कर डाल रहे हूं अब यह आप अपके इसाब से जादा डाल सकते हैं और 3-4 टेबल स्पून बारिक कटा हुआ प्यास जो स्प्रिंग ओनियंस की प्यास होती है न मैंने वो डाली है अब इसे मिक्स कर लीजिए फोड़ा सा मुझे तेल कम लगा तो मैंने थोड़ा तेल डाला है इसे बार बार चलाते हुए मीडियम आज कर दीजिए और मीडियम आज पर एक मिनिट तक फ्राय कीजिए एक मिनिट हो जाए तो यहाँ पर मैं साइडवेस कटी हुई बेबी कॉन्स डाल रहे हूँ और यह गाजर है वो भी साइडवेस कटा हुआ द तो तीन टाइब की काट लीजिए और उसे डाल कर सारी सब्जियों को एक-दो मिनिट तक और पकाए तो पहले दो सब्जी मैंने डाली उसे एक-दो मिनिट पकाया फिर से अभी मैंने दो सब्जियां डाली फिर से एक-दो मिनिट पकाया इसी तरीके से टोटल तीन-चार मि की हो जाएगी जब यह 3-4 मिनिट हो जाए चारो सब्जियों को पका के तो यहां पर मैंने यह जो पॉपल कलर काबज आता है मैंने वो डाला है मुझे इस पार मन कर रहा था यह डालने का तो मैंने थोड़ा वनफोर्थ को इस तरीके से काता है कैबज को और यह में डाल दियो आप नॉर्मल कैबेज भी डाल सकते हैं आप बारिक कटा हुआ भी डाल सकते हैं सब्जियों का काटना पूरा आपके इसाब से काटियेगा और इसे डाल कर मीडियम आज पर आधे मिनिट तक फ्राइ कर लिजए आधा मिनिट हो जाए तो मैं यह जो आज कर दी हूँ और कब थे तो वो जब पकते हैं तो जादा कॉंटिटी हो जाती है तो यह में साड़े बॉल करे हुए चावल डाल देती हूँ तो यह जो हमने अंडे फ्राइ करके रखे यह भी डाल दीजिए इसके साथ साथ एक छोटा चाय का चमच विनेगर एक छोटा चाय का चमच सोया देजिए और दो टेबल्सपुन भर कर यह जो लाल चटनी मैंने बना के रखी थी वह डाल देती हूं और एक छोटा चाय का चमच टमाटर सॉस भी डाल दीजिए एक छोटा चाय का चमच शक्र दाल कर चुला मीडियमाच कर दीजिए और इसे बहुत अच्छे से हलके हाथ स mix कर लीजिए, इस कदर mix कर लिए, कि ये चावल जो है हमारे टूटे ना, अब इसे बहुत अच्छे से mix हो जाए, तो थोड़े से spring onions दाल कर, इसे mix फिरसे में कर लेती हूँ, और जब बहुत totally अच्छे से mix हो जाए, तो इसका चूला कर दीजिए, बंद और आप चेक कर लीजिए, अगर आपको कोई चीज कम या जादा लग रही है, तो adjust कर लीजिए, जादा तो क्या ही होगी, कम लग रही हो, तो adjust कर लीजिए, मेरा मतलब यह देखिए perfect color आया ना हमारा, थोड़ी सी मैं बारिक कट्यूवी spring onions और दाल देती हूँ, अचा यहाँ सबजियां मैंने मेरे हिसाब से दाली है, मैंने सारी exotic सबजियां ली हैं, आप चाहें, तो normal सिमला मिर्च वाली सबजियां भी ले सकते हैं, चलिए, इसे side पर रखती हूँ, और अब मैं gravy बना लेती हूँ, gravy के लिए कढ़ाई के अंदर फिर से तेल डाल दीजी अपने स्वाद अनुसार, तेल वही लीजी जिसमें आपने chicken fry की थी, पास्ट आज पर चूला चालू कर दीजी, अच्छा गरम हो जाता है तो इसमें दाल दीजी, तीन टेबल स्पून बारिक कटा हुआ लसन, एक टेबल स्पून बारिक कटा हुआ अध्रग, अच्छा हरी मिर्ची मैं एक डाल रहे हूँ, लेकिन वो short capture नहीं हो पाया, माफी चाहती हूँ, वो भी डाल दीजी, हरी मिर्ची, अब आपके स्वाद अनुसार दाल सकते हैं, और इसे आदे मिनित तक fry कीजिए, जब आदा मिनित हो जाए, तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ, 3-4 टेबल स्पून बारिक कटा हुआ, स्प्रिंग ओनियंस की जो प्यास आती वो बारिक कट कर में डाल रहे हूँ, इसे भी डाल कर, बहुत अच् चटनी जो हमने बनाई है, वो डाल दीजिए, और 2-3 टेबल स्पून टमाटर सॉस, मैंने 3 टेबल स्पून दाले हैं, एक छोटा चाय का चमच, सोया सॉस, एक छोटा चाय का चमच, विनेगर, और 2 टेबल स्पून रेड चिली सॉस, अच्छा, चूला मीडियम पर ही रखि चूला है, और चुटकी भर या नमक स्वादा नुसार दाल दीजिए, चूला मीडियम पर रख कर इसमें थोड़ा उबाल आ जाने दीजिए, जब अच्छा उबाल आ जाए सब सॉस के अंदर, यहां पर मैंने 400 ml पानी लिया है, यह डाल देती हूं, और इसे डाल कर इसे फ लगते हैं, और यह स्लोरी इसके अंदर दाल दीजिए, और इसमें पकने दीजिए, दालने के बाद, ग्रेवी थिक होने लगे ना, तो जब चक लीजिएगा, मुझे थोड़ा सा स्पास कम लग रहा है, तो जो रेड चिली चटनी मैंने एकदम स्टार्ट में बनाई थी, वो मैं एक से डेट टेबल स्पू जितनी और दाल रही हूँ, अब यह टोटली आपके उपर है, आपने नहीं दालना है, तो ओप्शनल है, और इसमें हलका उबाल में आ जाने देती हूँ, साइड बाई साइड मैंने किया किया मालू मैं फ्रेंच फ्राइज भी फ्राइज करने रग दिये, तो यहां यह उबाल हो रहा है, फ्रेंच फ्राइज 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 हो रहे है, थोड़ा सा चुटकी बर नमक मैंने दाला और थोड़ा चुटकी बर काली मिर्ची का पाउडर भी दाल देती हूँ, जो हलका कम लग रहा है, अब अच्छा आप देख सकते हैं, थिक हो गई है हमारी ग्रेवी, तो हमारे जो चिकन पीसिस है, वो सारे डाल दीजिए, डालने के बाद आधे मिनिट तक उसे पका लीजें, मीडियम आच पर आधे मिनिट के बाद बंद कर दीजिए, इसका चूला, इसकी कड़ाई अटा दीजिए ग्रेवी की, औ और side पर मैंने क्या किया है मालू मैं थोड़े से french fries fry करे हुए रखे हैं और यह जो fry करी हुए chicken इसको मैंने थोड़ी रेंदी ओपर से डालूँगी तो अच्छा और लगेगा ना टेस्ट में अब cabbage के ओपर बिसमे लहरा खानी ने बोलकर हमारी यह जो wedge fried rice है यह सारी डालते जाएं और यह wedge fried rice को आप chicken fried rice भी बना सकते हैं चावल जब आप डालते हैं तो यह जो fry करे हुए chicken है इसके pieces डाल दीजेगा बीच में से काट-काट कर चलिए अब यहां side पर मैं यहां पर french fries रख देती हूँ तो उसका भी एक मज़ा आता है मैं जादा देर यहां चूले पर नहीं रख रही हूँ क्योंकि क्या है यहां पर रखूँगी तो मेरा camera है उसके ओपर थोड़ी सी धाक आने के वज़े से कुछ आग वगेरा ना लग जाए तो मैंने directly grilling plate को wooden plate के उपर रख और उसके बाद थोड़ा सा मखन में डाल रही हूँ वीकि अगर मैं वहां करूंगी ना directly चूले के ओपर तो वो आग पकड़ ले दी लेकिन आप directly वहीं पर ही कीजिएगा तो यह बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा chicken shizwan sizzler आप चाहें तो पहले gravy बना लीजिए chicken की प्लेट के ओपर गरम रहेंगे अच्छा अगर आप पहले फ्राइडाइस बना लेते हो तो आप बात में गरम कर लीजिएगा और फिर दालिएगा प्लेट के ओपर अगर आप गरम नहीं भी करते हो तो आप यह sizzling प्लेट के ओपर दाल देओ तो as it is वह गरम हो जाएगी इ बहुत सारी इंडो चाइनी जरीपी जरीपिश वेज नान वेज मैंने मेरे चानल पर अपलोड लिए है लिंक सारे डिस्क्रिप्शिन के अंदर ए प्लेट का लिए अपने चेक कर लीजिएगा और सब्सियां जो भी है इस रेसेपी में अपने स्वाध अनुसार दालिएग तो है ना मज़ेदा रेसिपी अज कि अगर आप यह वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमें सेक्शन में जरू शेर कीजिएगा अपने कमेंस तो ज़्या के बहुत अच्छे लगते रसेपे लगे तो लाइक जरू कीजिए और उससे जाद अच्छी लग